अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel.
Food and health.
आज की रेसिपी चिकन लवर्स के लिए है और ये बहुत ही यूनिक रेसिपी है। इसकी जो ग्रेवी है बड़ी सिल्की स्मूथ बनती है और फटाफट घर में Home Based Ingredients पे तैयार हो जाती है। आज मैं आपसे reshmi chicken masala gravy की रेसिपी शेयर करूंगी बिल्कुल Restaurant Style में। उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर करें और चैनल को अगर सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें। सबसे पहले 500 grams chicken ले लिया है मैंने, उसको अच्छे से वॉश करके स्ट्रेनर में रख दिया था। अब हम इसका मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं और उसके बाद हम इसको मैरिनेशन के लिए रख देंगे। तो सबसे पहले मैंने इसमें Kashmiri red chilli powder डाला है जो कि 2 टीस्पून है। उसके बाद मैंने इसमें garam masala डाला है और 1 टीस्पून इसमें मैंने roasted cumin powder डाला है और ये मैंने कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर डाला है इसमें। और इसमें ये गया है चाट मसाला जो कि 1 टीस्पून है। इसके साथ अब मैं इसमें डालूंगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक जो कि 1 टीस्पून मैंने इसमें ऐड कर दिया है। आगे भी हम सॉल्ट डालेंगे तो इसलिए देखते हुए डालेंगे। अब मैंने आधा कप इसमें दही ऐड कर दिया। आधा कप ये गाढ़ी घर की जमी हुई दही है, बिल्कुल भी खट्टी नहीं होनी चाहिए। और उसके बाद मैंने 3 से 4 टेबल स्पून इसमें fresh cream को ऐड कर दिया है। अब इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना है, लेकिन उससे पहले इसमें थोड़े से फ्लेवर्स और हम ऐड करेंगे। उसके लिए मैंने kasoori methi डाली है, हरा धनिया पत्ता डाला है और थोड़ी सी Green chillies को स्लिट करके मैं इसमें ऐड कर दूँगी। ये सारे Ingredients इसमें डालने के बाद इसका मैरिनेशन तैयार है चिकन का। और इसको हम अदरक लहसुन का 1 टेबल स्पून पेस्ट डाल के इसको अच्छे से मिक्स दे देंगे और ढक के कम से कम 30 मिनट्स के लिए इसको रख देंगे। इससे ज़्यादा भी अगर आप रख सकते हैं तो रख लीजिए, वरना मिनिमम 30 मिनट्स तो ज़रूर रखिए। और ये 1/4 टीस्पून मैंने इसमें turmeric पाउडर भी ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छा सा मिक्स देंगे और इस मैरिनेशन को हम रख देंगे। ये नॉर्मल वाली चिली है जो हम यूज़ करते हैं, Kashmiri red chilli ज़्यादा तीखी नहीं होती है, थोड़ी सी मैंने ये भी ऐड कर दी है। तो ये हमारा परफेक्ट मैरिनेशन तैयार है। इसके बाद जो यूनिकनेस है इस रेसिपी की वो है इसकी ग्रेवी। उसके लिए हमें थोड़ा सा कम से कम 2 टीस्पून ऑयल लेना है और उसमें 3 मीडियम साइज़ की अनियन को स्लाइस करके इसमें सौते करना है और 8 से 10 काजू भी इसमें स्लिट करके डाल देने हैं। तो इनको हम थोड़ा सा सौते करेंगे, डार्क कलर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। बस 2 से 3 मिनट इसको भूनेंगे और ठंडा करने के बाद इसका एक बहुत ही फाइन और स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। थोड़ा सा Chopped corriander मैंने इसमें ऐड कर दिया है फ्लेवर्स के लिए और बस इसको बस थोड़ा सा भूनेंगे, ठंडा करेंगे और बस इसको हम साइड रख देंगे। ये हमारी जो ग्रेवी है उसको बहुत ही क्रीमी और बहुत ही रिच टेक्सचर देने वाली है ये चीज़। तो इसको इस तरह से ही तैयार करें, बिल्कुल भी डार्क ना करें। एक जार में मैंने इसको ट्रांसफ़र कर लिया है, ये इसमें ठंडा हो जाएगा, फिर मैं इसको ग्राइंड कर लूँगी। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ।
इसके लिए मैंने सेम कढ़ाई में थ्री से फोर टेबल स्पून ऑयल ले लिया है। मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, आप जो भी कुकिंग ऑयल खाते हैं वो ले लीजिए। उसके बाद ज़ीरा है, पाँच लौंग हैं, एक cinnamon स्टिक है, पाँच ही काली मिर्च हैं और दो मैंने इसमें green cardamom लिए है। इनको डाल के क्रैकल होने देंगे। उसके बाद वो जो हमने स्मूथ ग्रेवी तैयार की है प्याज की और काजू की, वो इसमें ऐड कर देंगे। इसको थोड़ा सा भूनेंगे, इसको चलाएंगे और पाँच मिनट इसको ढक के रख देंगे। इससे ये बहुत अच्छे से भुन जाएगा। तो इसको इस तरह से ही भूनें और जो जार में एक्स्ट्रा थोड़ा इधर उधर लगी होती है ग्रेवी, उसको भी थोड़ा पानी डाल के निकाल लें और इसमें ऐड कर दें। जब ये भुन जाएगी तब हम इसमें अपना मैरिनेटेड चिकन को ऐड कर देंगे। तो ये बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, लेकिन टेस्ट में ज़बरदस्त, एकदम बहुत जल्दी बन जाती है। ज़्यादा इसकी कोई प्रिपरेशन भी नहीं है, इसको आप कभी भी बना सकते हैं। तो विंटर्स में, लंच में, डिनर में आप जब मर्ज़ी इसको बनाएं और एंजॉय करें। इसके बाद हम इसको लिड लगा करके छोड़ देंगे। तब तक हम इसको पकाएंगे जब तक कि हम चिकन जो है टेंडर ना हो जाए। तो हम एक पीस निकाल के चेक करेंगे। बीच में दो तीन बार मैंने इसको चला दिया है। अराउंड थर्टी मिनट्स ले लेगा ये, क्योंकि कढ़ाई में है ये, तो इसलिए भुनता रहेगा और ये पकता रहेगा और ये चिकन जो है बहुत एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। बहुत जूसी और सॉफ्ट बनता है ये चिकन, अंदर तक मैरिनेशन का इसमें टेस्ट आ जाता है। और जब ये बिल्कुल ऐसे तैयार हो जाएगा, सरफेस पे इसके ऑयल आ जाएगा और फिर एक कोल को बर्न करेंगे और उस पर ऑयल ड्रिजल करके इसको अच्छे से स्मोक दे देंगे। तो ये बेहतरीन इसमें स्मोकी फ्लेवर भी आ जाएगा। I hope आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही होगी। अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। तो जो लिड में इस तरह से होल होता है उससे स्मोक लीक हो जाती है, तो उसमें कुछ भी लगा दें, या तो लौंग लगा दें या फिर आटा लगा दें। अच्छा सा मिक्स देंगे और बनने के बाद इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता, Green chilli, अदरक के जूलियंस, ये सब डाल के इसको पाँच मिनट ढक के रख देंगे सर्विंग से पहले। बेहतरीन टेक्सचर हमारी ग्रेवी का आया है। ये सिल्की स्मूथ ग्रेवी है, इसलिए इसका नाम है reshmi chicken masala gravy. तो देखिए कितने बेहतरीन इसमें वो आए हैं कलर, और इसका जो चिकन का जो सॉफ्टनेस है वो भी ऑसम है, एकदम जूसी है। मैं अभी आपको तोड़ के दिखाऊंगी। इसकी प्लेटिंग में आप इसमें बस इसमें Green chilli और थोड़ा धनिया पत्ता ही लगाएं और अदरक के थोड़े से जूलियंस लगा सकते हैं। और इसको गर्मा गर्म नान के साथ, रोटी के साथ या फिर पराठे के साथ या चावल के साथ, जैसे आपका दिल चाहे इसको एंजॉय करें। एक बार इसको जो खाएगा इसको बार बार बनाना चाहेगा, ये इतनी टेस्टी लगती है। रेसिपी की सारी डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन में भी डालती हूँ, तो आप वहाँ पे भी देख सकते हैं एक्यूरेट मेजरमेंट्स एंड एवरीथिंग। और इसके बाद आप मुझसे अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें जब भी ये रेसिपी ट्राई करें। तो देखिए हम इसको नान के साथ इस तरह से सर्व कर सकते हैं। दिखा दूँ कितनी स्मूथ और सिल्की इसकी ग्रेवी बनी है, एकदम रेशमी है, क्रीमी है। और ये देखिए इसका जो पीसेस के जो अंदर तक ये एकदम सॉफ्ट है और ये खाने में भी बहुत बहुत लजीज है।
फिर मिलती हूँ मैं आपसे ऐसे ही कोई इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ। तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखें। Till then happy cooking, take care, bye bye, अल्लाह हाफिज़।